आपका स्वागत है। मैं हूं प्रकाश। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। दोस्तों, आज हम सीखेंगे MS EXCEL में, जैसा टाइटल हमने दिया है how to manage store in Excel. Excel में नॉर्मली स्टोर कैसे मैनेज करते हैं वो हम आपको आज इसके बारे में बताते हैं। वैसे तो काफ़ी कुछ चीज़ें होती हैं, लेकिन एक नॉर्मली स्टोर को मैनेज करने के लिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसके बारे में हम आपको बताएंगे। इसमें हम आपको बताएंगे कि जैसे कोई मटेरियल पहले से कितना पड़ा है और हर दिन यानी एक तारीख से लेके तीस या इकतीस तारीख तक जो मटेरियल आएगा वो आएगा तो वो आपका जो ओपनिंग स्टॉक उसमें जुड़ जाएगा, और जो QUANTITY जो माल आ रहा है वो आपका जो बिक रहा है उसको कैसे उसमें से माइनस करके हम BALANCE QUANTITY को निकालते हैं। चलिए शुरू करते हैं। हमने फॉर्मेट ऑलरेडी डिज़ाइन कर दिया है आपके लिए, और यहाँ जैसा देख रहे हैं JUTECH EDUCATION name of the company है और how to manage store in Excel ये आपका टाइटल है। यहाँ पर stock details for the month of April यानी जो फाइनेंशियल ईयर अप्रैल 2020। यहाँ opening stock previous financial year का क्लोजिंग स्टॉक जो होगा वो इस फाइनेंशियल ईयर का ओपनिंग स्टॉक होगा। जैसे मान लीजिए हमारा पेन है डेढ़ सौ पीस और पेंसिल है हमारे पास सौ पीस, और उसके बाद प्रिंटर है हमारे पास दो पीस, रफ है हमारे पास सौ पीस, रजिस्टर है हमारे पास सौ पीस, मार्कर है हमारे पास दो सौ पीस, और कंप्यूटर, कंप्यूटर है हमारे पास पाँच पीस, और कीबोर्ड है हमारे पास पचास पीस, और माउस है हमारे पास पचास पीस। ठीक है, इस प्रकार हमारी QUANTITY वो QUANTITY है जो हमारे पास अभी ओपनिंग स्टॉक यानी स्टॉक में है। अब उसके बाद परचेज QUANTITY क्या है। परचेज QUANTITY वो QUANTITY होती है जो एक तारीख से लेकर तीस तारीख तक आएगी। मान लीजिए हमने यहाँ पर एक तारीख से लेकर तीस तारीख तक का जो डालना है वो यहाँ पे डाल दें आप पचास। मान लीजिए दो तारीख को नहीं आया, तीन तारीख को फिर आया चालीस, ऐसे ही तीन तारीख को नहीं आया, चार तारीख को, चार तारीख को नहीं आया, पाँच तारीख को आया पचास पीस। इसी प्रकार हम करके डाल सकते हैं जैसे जैसे करके आएगा। लेकिन इसको अगर डालते हैं इस प्रकार मैनुअल तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। हम आपको वैसे वैल्यू को बता देते हैं कि किस प्रकार आपको फिल करनी है। अभी हम आपको एक समझने के लिए डाल देते हैं, इस प्रकार आप नहीं डालेंगे वहाँ पे। मैं यहाँ पे एक फार्मूला लगा देता हूँ ताकि वैल्यू पूरी एक ही बार में आ जाए। तो यहाँ पर हम डाल देते हैं कि पचास से लेके सौ के बीच की वैल्यू हमें लेनी है, कि लगभग इसी की QUANTITY आती है। तो हमने इसको ड्रैग कर लिया, ड्रैग करके इसको लास्ट तक खींच लिया।
ठीक है, सब में आ गया। अब इस बात का आपको ध्यान रखना है कि ज़रूरी नहीं है कि हर दिन मटेरियल आएगा। जैसे यहाँ पे देखें आपका पेन दिख रहा है, तो पेन ज़रूरी नहीं है कि एक तारीख को भी आए, दो तारीख को भी आए, तीन तारीख को भी आए। यहाँ पे हमने एक एग्जाम्पल के लिए डाला है कि डेली आ रही है। जैसे एक तारीख को चौरासी पीस आया है, एक तारीख को चौरासी पीस आया, दो तारीख को इकहत्तर पीस आया है, तीन तारीख को निन्यानवे पीस आया है, चार तारीख को अठानवे पीस आया है। इस प्रकार करके QUANTITY डली हुई है। लेकिन आपको एग्जैक्ट वही फिगर यहाँ पे डालना है, वही QUANTITY यहाँ पे डालनी है जो मटेरियल आपके यहाँ आ रहा है और जो बिल में मेंशन्ड है वही QUANTITY अप्रोप्रिएट डेट में आपको डालनी है। इस बात को अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, हमने एक से मान लीजिए हमने एक से इकतीस तीस तारीख तक का पूरा हमारा डेटा तैयार है। अब हमें परचेज QUANTITY यानी पूरे महीने में हमने पेन कितनी परचेज करी उसको कैलकुलेट करते हैं। बराबर करें, सम करें, ब्रैकेट लगाएं। ब्रैकेट लगाने के बाद एक तारीख से लेके आपको तीस तारीख तक आपको इसको सेलेक्ट करना होगा। ब्रैकेट लगाना है, एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद एंटर प्रेस करने के बाद आपको इसको ड्रैग कर देना है। ड्रैग करने के बाद ये पूरी की पूरी कैलकुलेशन ऑटोमेटिकली हो जाएगी। अब उसके बाद बात आती है SALES QUANTITY की। SALES QUANTITY कहाँ से आएगी? ये तो हमारी परचेज QUANTITY होगी। अगर बात करें पेन हमने कितना खरीदा पूरे महीने में, बाईस सौ तिहत्तर। पेंसिल खरीदा हमने बाईस सौ अठारह, प्रिंटर खरीदा हमने तेईस सौ बाईस, रफ खरीदा हमने इक्कीस सौ सैंतीस, रजिस्टर खरीदा हमने तेईस सौ चौवालीस, मार्कर खरीदा हमने इक्कीस सौ सड़सठ, कंप्यूटर खरीदा हमने बाईस सौ सत्तर, कीबोर्ड खरीदा हमने दो हज़ार इक्यानवे और माउस खरीदा हमने बाईस सौ तिहत्तर। ये हमारी परचेजिंग QUANTITY। अब हम ये जानते हैं कि जो मटेरियल हमारे पास एक तारीख से लेकर तीस तारीख तक आया वो तो हम जान लिए, लेकिन अब डेली हम सेल कितना कर रहे हैं, चलिए उसके बारे में शीट नंबर टू पे चलते हैं। यहाँ पर हमने ऑलरेडी फॉर्मेट बना रखा है और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि 25 से लेके बराबर करेंगे और रैन वेबिन 25 से लेके 50 तक की वैल्यू डाल देंगे और इसको एंटर कर देंगे। तो ये 25 से 50 के बीच की वैल्यू लेगा और यहाँ तक हम डाल देते हैं इसको, ठीक है। तो फिर वही बात मैं रिपीट करना चाहूँगा कि आपको इस प्रकार नहीं डालना है। आपको पता है कि हमारा डेली पेन कितना सेल हो रहा है, कॉपी कितना सेल हो रहा है, पेंसिल कितना हो रहा है। तो एक तारीख की डेट में जैसे पेन आपकी 20 सेल हुई तो 20 डाल देना, अगर आपकी कॉपी 30 सेल हुई तो 30 डाल देना, अगर आपको लगे कि पेंसिल आपकी 10 सेल हुई है तो 10 डाल देना। तो ये ज़रूरी नहीं है आपको कि आप इसके अकॉर्डिंग जैसा मैं कर रहा हूँ, आपको वही QUANTITY इसमें डालनी है जो आपको आप बिलिंग कर रहे हैं, जो बिल कर रहे हैं, जो बेच रहे हैं आप, वही QUANTITY उसमें डलेगी। चलिए हम इसको भी सम कर लेते हैं, बराबर करें, सम करें, ब्रैकेट लगाएँ। ब्रैकेट लगाने के बाद आपको इसको पूरा सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट लगाना है, ब्रैकेट लगा के एंटर प्रेस करना है। इसको भी आपको ड्रैग कर दीजिए, पूरा का पूरा आपका कैलकुलेट हो जाएगा। तो अगर SALES QUANTITY की बात करें कि इस महीने अप्रैल में सेल कितना हुआ है, तो पेन जो है हुआ है ग्यारह सौ नौ पीस सेल हुआ है, कॉपी जो है ये एक हज़ार तिरासी, पेंसिल जो है एक हज़ार अठहत्तर, प्रिंटर जो है ग्यारह सौ उनतालीस और रफ जो है ग्यारह सौ चौबीस, रजिस्टर जो है ग्यारह सौ अट्ठावन, मार्कर जो है आपका ग्यारह सौ छियालीस, कंप्यूटर ग्यारह सौ उनतीस, कीबोर्ड एक हज़ार छाछठ, माउस ग्यारह सौ सोलह। ये QUANTITY SELLING QUANTITY है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, SALES QUANTITY यहाँ पे लाना है तो बराबर करना होगा, यानी इक्वल साइन प्रेस करना होगा। यहाँ पर क्लिक करें और एंटर प्रेस कर दें तो वहाँ से QUANTITY यहाँ पर आ जाएगी। अब इसको सिंपली, क्योंकि हमने वहाँ से शेयर कर दिया वैल्यू को, तो इसको ड्रैग करेंगे तो वहाँ से पूरी की पूरी वैल्यू पिक होके यहाँ पर आ जाएगी। अब हमें क्या करना है, BALANCE QUANTITY निकालना है। BALANCE QUANTITY क्या है? BALANCE QUANTITY का मतलब होता है पहले हमारे पास कितना था, कितना आया, दोनों को जोड़ दिया जाएगा और जितना गया उसे घटा दिया जाएगा, BALANCE QUANTITY हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, बराबर करें, opening stock plus received QUANTITY, दोनों को जोड़ दिया गया और उसमें से आपका इश्यूड QUANTITY को यानी SALES QUANTITY को घटा दिया गया। अब हमारे पास जो पेन आ रही है वो तेरह सौ दो पीस है। इसी प्रकार ड्रैग करेंगे तो हमारे सारे, सारी QUANTITY ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगी। इस प्रकार करके हम परचेज्ड QUANTITY, SALES QUANTITY और, अ, BALANCE QUANTITY निकाल सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको यह कंटेंट पसंद आया हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।